असलों में जाहरी बात है मेरे वालदन भी बहुत बहुत ज़्यादा परेशान है एक शक्स जिसने सारी जिंदगी औरत की कमाय ठाई है जब से इसकी शादी हुई है यह मेरे बैंक अकाउन्ट से पैसे चोरी करता रहा है मेरी एटेंस पैसे चोरी करकर रहा है जिसके सारे एविजेंसे हैं मगर उन सब चीजों को पैसे कुछ मैंने इसलिए डाला कि मैं इन लड़ायों में इतना वक्त निजाया करना चाहिए मेरा वक्त बहुत ज़्यादा कीमती है और इस शक्स के पास तो कुछ भी नहीं है और जहां तक प्रेस कॉन्फरेंसे और एविजेंसे और ये चीज़ें ये मर्दों का बहुत पुराना टैक्टिक्स राया है कि जब आप किसी औरत के ऊपर कोई बात ना कर सकते हैं आप इसको गिरदार कुशी करेंगे आप मेरी क्या कुछ दार कुशी करेंगे अब जहाएं आपको जो बात करनी है करें जहां तक बच्चों से मिलने का मॉअबला है अगर अगर इतने हैं आपको बच्चों से मॉहबबत है अबल बात पर ये कि मेरा बेट इसकी शकल भी ने देखना चाथा बच्चों को मारता रहा है पीट तर आए जिसके सारे प्रूप्स मेरे कोट्स में दाखिल करा दी है बच्यों की दुबाई और पाकिस्तान पांच टाइम्स कस्टडी दोनों ओनरेबल कोट्स ने मुझे दी अब यह मुझे किस बात पर ब्लाक मेल करता है हम कराची से तीन चार लोग ट्रैवल करते हैं छे लोग मेरे लॉयर्स ट्रैवल करते हैं हमें वन मिलियन कॉस्ट पड़ती है और उसके बाद क्या होता है जी यह एक शक्स कराची बच्चों को से मिलने नहीं आता ना यह वीडियो कॉल करना चाहता है ना यह बच्चों से क पैसे भी वापस किय company 3-4 साल प्हले मेरे नाम पर ईोगे उचे लेता है केस के नाम पर ईयां के नाम पर उसलेता है He's a fraudulent इसका कुई source of income नहीं है इसको पुरे खांदान का कुई source of income नहीं है शाप करेंसे कि एक शष्क्ताँजा की आपको kola कमे ब्लैक मिल करें Ter минимrete मेरे करें इस जिए नहीं ये क्दी ओने क्फ़क pickled ने में इस काँ निवाने लिए कई नगी इस जिए आपट बाते हैं जिनके मेरे पास मुजूद है सारे एविदेंस and everything. Now he wants more money. I don't have any money. Dubai में ये वोंटेड है. इनके एरेस्ट वारंट है. Amerikan ने इनको निकाल दिया. अभी यहाँ पाकिस्तान में जंद मचाते पूंद है. So it's just a piece of trash.